हेलो एब्रीवन गुड मॉर्निंग मैं हूँ पुनिमा अपलो के साथ फिलाल मैं वेज बेंगल से हूँ आज के ब्लाग गारिनिंग से ही शुरू करेंगे अभी जे मिट्टी आयना बहुत हाड हो गया इसलिए उसको देशी सावल से खो देंगे टॉब में यह दिक्कत होता ह जर्ड बहुत जल्दी फैल जाता है किचेन का जो सब्जी का छिलका होता है वह मैं वैलती भार के रखती हूँ और बहुत अच्छा खाद बन जाता है लियो सिम्मा मेरे पीछे पीछे जब तक काम खतम करके नहीं जाओंगे लियो सिम्मा चाथ से नीचे नहीं जाएंगे जर्ड बहुत तेजी से फैल गया अभी इसको पूरा उठाएंगे फिर नाया मिठी दे कर फिर से लगाएंगे क्योंकि अभी बारिश का टाइम है ना इसलिए इतना बड़ा पेर अभी उसको हो जाएगा मतलब वो मरेगा नहीं पेर की हिसाब से बास्केट भी छोटा पड देखो मैं तो शीव मैं हो गया इतना बड़ा पेर इतना ताकत से मैं उठा लिया और मिठी भी पूरा एकदम देखो उपर से नीचे तक लेकर रहा हो जो बास्केट है पहले बास्केट को जाल लेंगे उसके बाद थोड़ा जो मेरे पास टूटा बुटा बैग है उसको च ठंड़ ठंड़ हवाज चल रहे है तो जल्दी जल्दी काम खतम करना पड़ेगा अभी तो बारिश का कोई भरोसा नहीं है हाजबेंट आ गया हेल्प करने के लिए क्योंकि पेर बहुत ही भारी है उठाने से तब पता चल गया था कितना भारी है और मिठी भी बहुत है इस हो गया था इसलिए अभी ऐसे स्टैंड लगा दिया ताकि पानी भी नहीं डुके और मच्छर भी नहीं होगा और जितना की रहे हो भी एक जगा पर नहीं रुकेंगे वह बच्चे लियो सिम्मा को बुला रही है अलियो सिम्मा भी देखो इदा रूदा दोड़ रहा है थे इदर खेल रही है परहली खाई तो कुछ नहीं करना परता है एलो का जिन्दगी बहुत बढ़िया है खाओ दाओ खेलो बैस और सोजाओ लियो सिम्मा का नजर उतार रहे है वीडियो को प्लीज लाइक शियर और कॉमेंट कर दीजी सी यूवी नेक्स ब्लॉग तिल देन ब आये बड़ी